Hello friends, welcome back my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड। आज हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसा स्नैक्स जो दो चम्मच बेसन की सहायता से बनेगा और बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी। तो कैसे बनाएँगे ये सब मैं शेयर करूँगी आपके साथ अपने इस वीडियो में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया एक बड़ा सा बर्तन और इसमें डालेंगे अब हम दो चम्मच भरकर बेसन, जो नॉर्मल साइज़ के चम्मच होते हैं वही दो चम्मच इसके अंदर हम बेसन डालेंगे और ऊपर से डालेंगे हम दो कटोरी ही गेहूँ का आटा। तो जो नॉर्मल साइज़ की कटोरियाँ होती हैं वही हम दो लेंगे और भरकर उसमें डालेंगे गेहूँ का आटा। आप चाहें तो मैदा भी ले सकते हैं। और ऊपर से डालेंगे हम दो चम्मच घी ऐड करेंगे इसके अंदर। तो दो चम्मच बेसन, दो कटोरी गेहूँ का आटा और दो ही चम्मच घी ऐड करेंगे। और इसके अंदर हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। और इसके अंदर डालेंगे अब हम अजवाइन। और अजवाइन के बाद हम डालेंगे थोड़ी सी सूखी जो कसूरी मेथी होती है उसे हम मैश करके डाल देंगे इसके अंदर। और अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, कहीं भी लम्स ना रहे। और इसको एक अच्छा सा फाइन मटेरियल बनाकर तैयार कर लेंगे। और हाथ में लेकर हम देखेंगे कि हमारा जो घी का जो मटेरियल तैयार हुआ है गेहूँ के आटे के साथ मिक्स होके वो तैयार हो गया है कि नहीं। देखिए इस तरीके से तैयार हो चुका है ये। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसे गूंद लेंगे और इसको हम एक बिल्कुल सॉफ्ट सा डो बना के तैयार कर लेंगे। ना ज़्यादा हार्ड और ना ज़्यादा सॉफ्ट, मतलब एक जैसा जैसा हम आटा गूंदते हैं उस तरह से हमें बनाकर इसे गूंद लेना है। तो इसे ज़्यादा हार्ड नहीं गूंदना हमें और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखना, एक जैसा रखना है। तो इसको मैं इस तरीके से सारे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और इसको एक फ़ाइन जो जो मटेरियल होता है इसे बनाकर मैं तैयार कर लूँगी। चारों तरफ से मैं आटे को खूब अच्छे से, देखिए इस तरीके से मैंने इसको बना के तैयार कर लिया है आटे को। आप आटे की जगह मैदा भी ले सकते हैं फ्रेंड्स, पर मैंने यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है। तो देखिए इस तरीके से मैं इसको अब 10 मिनट के लिए रख दूँगी रेस्ट करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे इसको कवर कर दिया है और अब हम बनाएंगे इसका पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच गेहूँ का आटा लिया है और इसके अंदर मैं डालूँगी घी। जो एक पेस्ट होता है वो बनाकर हमें तैयार करना है। तो घी सर्दियों का टाइम है फ्रेंड्स, तो घी थोड़ा हमारा जम जाता है, तो मैं इसको थोड़ा सा मेल्ट करके इसके अंदर मिक्स करूँगी घी को और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और एक जैसा पेस्ट होता है ना उस तरीके से हम बना के इसे तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैं इसको अच्छे से मैंने इसका पेस्ट बना लिया है घी और गेहूं के आटे का। तो यहाँ पे दो से तीन चम्मच गेहूं के आटे में घी ऐड कर दिया है मैंने और इस तरीके से पेस्ट बना लिया। और आटा हमारा सेट हो चुका है फ्रेंड्स। दस मिनट के बाद मैंने इसको चेक किया है और अब हम इसके बना लेंगे गोल गोल से पेड़े। तो यहाँ पे कितने बनेंगे ये देखते हैं। बराबर बराबर मात्रा में हम इसके पेड़े बना के रख लेंगे।
फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी से बनने वाला स्नैक्स है और बच्चे और बड़े सभी को बहुत पसंद आने वाला है और आप इसे चाहे तो दो महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे पाँच पेड़े बनकर तैयार हुए हैं और मैंने इनको अच्छे से रोल करके रख देती हूँ। और यहाँ पे बनकर तैयार हो गए हमारे पाँच पेड़े। तो अब हम बनाएँगे खस्ता मठरी। तो अब हम इसको चकले पे अच्छे से इसको जैसे हम चपाती बेलते हैं उसी साइज़ में हमें इसको खूब अच्छे से पतला करके बेल लेना है। जितना हम इसको अच्छे से पतला करके बेल सकते हैं उतना हम इसको खूब अच्छे से बेल लेंगे चारों तरफ से। एक जैसी पतली चपाती होती है वैसे हम इसको बना लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको बेल लेती हूँ अच्छे से। इस तरीके से मैंने इसको चारों तरफ से बेल लिया है खूब अच्छे से राउंड शेप में। और अब हम इसके अंदर लगा देंगे जो आटे और घी का पेस्ट बनाया था हमने, वो जैसे हम परांठे बनाने के लिए घी अंदर लगाते हैं उसी तरीके से मैं इस चपाती के ऊपर फैला दूंगी चारों तरफ। और इसको हम किस तरीके से अब फोल्ड करेंगे देखते हैं। तो आधा मैंने इस साइड से फोल्ड किया और आधा इस साइड से, यानी कि दोनों बराबर साइड से मैंने इसको फोल्ड कर दिया है। और उसके ऊपर भी मैं घी और आटे का पेस्ट लगा दूंगी और ऊपर से डाल देंगे हम सूखा आटा थोड़ा सा। और इसको भी मैं कैसे फोल्ड करती हूँ वो दिखाती हूँ आपको। तो आधा इस साइड से और आधा इस साइड से, यानी कि दोनों बराबर साइड से हम इसको इक्वल इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। जैसे हम चौरस परांठा बनाते हैं ना फ्रेंड्स, उसी तरीके से। और सूखा आटा डाल के हम इसे थोड़ा बेल लेंगे जैसे हम चपाती बेलते हैं। खूब अच्छे से हम इसको इसको भी पतला पतला हमें बेलना है। जितना हम इसको पतला कर सकते हैं कर लेंगे, क्योंकि जितना हमारा इसका परत पतली होगी फ्रेंड्स, हमारी जो मठरी है उतनी ही खस्ता और क्रिस्पी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने इसको बेल लिया और इसके ऊपर भी मैं आटे और घी का जो पेस्ट है उसको मैं अच्छे से लगा दूंगी। तो चारों तरफ से मैंने घी और आटे का पेस्ट लगा दिया है और इस पे भी डाल दिया थोड़ा सा सूखा आटा। और इसको अब मैं इस साइड से फोल्ड करूँगी आधे साइड से, और इसके ऊपर भी घी और आटे का पेस्ट और थोड़ा सा डालेंगे सूखा आटा। और दूसरी साइड से मैं इसको इसके ऊपर फोल्ड कर दूंगी और बराबर एकदम से कर दूंगी चारों तरफ से। और थोड़ा सा सूखा आटा डाल के अब हम इसको हल्के हाथ से बेलन की सहायता से बेल देंगे। जितना हम इसको अच्छे से हल्के हाथ से बेलेंगे, जितना हम लंबा कर सकते हैं कर अच्छे से कर लें।
जितना हम इसको बढ़ा सकते हैं। तो मैं इस तरह से बेलन से इसको खूब अच्छे से बढ़ा दिया है हल्के हाथ से। और अब हम इसको चाकू की सहायता से कट कर लेंगे बराबर बराबर साइज़ में। इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने इसके बराबर बराबर से साइज़ काट लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे कट कर लिए हैं। तो यहाँ पे तैयार हो गए देखिए फ्रेंड्स बनकर हमारे खस्ता मठरी। आप तो इसी तरीके से मैंने जो बाकी के आटे के थे वो भी बनाकर तैयार कर लिए हैं खस्ता मठरी। तो इस तरीके से मैं अब इनको करूँगी डीप फ्राई। और डीप फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे ऑयल को अच्छे से गर्म करने के लिए रख दिया था पहले ही। तो ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और अब हम इसके अंदर एक एक करके इसको करेंगे डीप फ्राई। तो जितने हमारे कढ़ाई में आ सकते हैं उतने ही हम डालेंगे, ज़्यादा नहीं, नहीं तो वो अच्छे से सिक नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं मठरी को बनने के लिए। तो यहाँ पे हम इसको मीडियम फ्लेम पे बिल्कुल सेकेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं सेकेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स ज़्यादा हाई फ्लेम पे सेकने से जो हमारा व्यंजन है, जो भी हम बना रहे हैं मठरी या कुछ भी सामान जो भी हम खाने की चीज़ बनाते हैं, तो वो ऊपर से तो पक जाती है, अंदर से कच्ची रह जाती है। इसलिए फ्लेम को हमेशा मीडियम ही रखें और ज़्यादा स्लो भी नहीं रखें, क्योंकि ज़्यादा स्लो करने से हमारा जो व्यंजन है, व्यंजन या कुछ भी हम बना रहे हैं वो ज़्यादा तेल या ऑयल ऑब्ज़र्व करेगा। तो इसीलिए हम इसको मीडियम फ्लेम पे ही सेकना पसंद करेंगे, ताकि एक जैसी आंच इसमें लगती रहे और हमारे जो भी चीज़ है वो अच्छे से सिक कर तैयार हो जाए। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमारे जो खस्ता मठरी है वो सिक कर तैयार हो चुकी है और मैं अब इन सबको निकाल लेती हूँ प्लेट में। देखिए कितने अच्छे से सिक कर तैयार हुई है, कहीं से भी कच्ची या पक्की नहीं है, चारों तरफ से एक जैसा कलर आया है और चारों तरफ से खूब अच्छे से सिक कर तैयार हुई है। और यहाँ पे तैयार हो चुकी है हमारी खस्ता मठरी। इस तरीके से फ्रेंड्स देखिए। और दूसरा बैच भी मैंने डाल दिया था इसी तरीके से सिकने के लिए, इसको भी मैं बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे सेका और यहाँ पे भी ये सिक कर तैयार हो गए हैं खूब अच्छे से। तो अब इनको भी मैं निकाल लेती हूँ प्लेट के अंदर। तो यहाँ पे बारी बारी से मैं इनका ऑयल अच्छे से निचोड़ के इन्हें निकाल लेती हूँ प्लेट के अंदर। फ्रेंड पीछे बच्चों की आवाज़ आ रही होगी तो उसको अवॉइड करना, बच्चे शाम शाम का टाइम है तो बच्चे खेल रहे हैं थोड़ा पार्क में।
तो यहाँ पे तैयार हो गए हैं हमारे क्रिस्पी मठरी और एकदम खस्ता। तो एक मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ किस तरीके से बनी है। देखिए चारों तरफ से, और देखिए एकदम कितनी खस्ता है, एकदम हाथ में आते ही क्रिस्पी एकदम चकनाचूर सी हो गई है और बहुत ही टेस्टी है, बनकर तैयार हुई है फ्रेंड। तो यहाँ पे तैयार हो चुकी है हमारी खस्ता मठरी और बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड खाने में भी। और आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं, आप सफ़र में चाहें तो इसको ले जा सकते हैं और चाय के साथ या सुबह की चाय हो या शाम की, आप बच्चे चाहे बड़े सभी को दे सकते हैं खाने के लिए और बहुत ही टेस्टी लगते हैं फ्रेंड। तो आप भी बनाइए दो चम्मच बेसन की सहायता से, जो इसके में बेसन का स्वाद है वो और भी अच्छा निकल कर आता है फ्रेंड्स। अगर आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड। और मिलती हूँ आपके साथ नई कुकिंग वीडियो के साथ। Thank you very much friend.